आप सुन लेना, हर दस तारीख को बराबरी से आपके खाते में पैसे आ रहे हैं, लेकिन इस बार तो और जल्दी करने वाले हैं, क्योंकि अगला महीना शिवरात्रि का भी है, होली का भी है, होली का भी है, कई त्योहार है, बीच में खर्चे की जरूरत पड़ेगी, तो आप, तो आपको आपके खाते में एक तारीख को ही पैसे डाल दिए जाएंगे। ये पैसे बहनें, मुझे इस सरकार बनने के साथ हमने कहा भी है और योजना भी, योजना भी चलेगी। सभी योजना जिनके माध्यम से माता और बहनों की अगर जिंदगी में कोई उजाला आता है तो निश्चित रूप से ऐसी योजनाओं को कैसे बंद कर सकते हैं। और भाई और बहनों, आप ये पैसे आपके खाते में आने वाले हैं।
तो मित्रों, देखा ना आपने कि किस तरह हमारे मुख्यमंत्री मोहन यादव ने कहा कि लाडली बहना योजना की दसवीं किस्त होली और महाशिवरात्रि पर्व के कारण मोहन सरकार पहले राशि प्रदान करेगी। एक मार्च को लाडली बहना योजना की दसवीं किस्त आएगी। लाडली बहना योजना का पैसा एक मार्च को क्यों आएगा और कितना आएगा, ये किन महिलाओं को मिलेगी, इस Video के माध्यम से हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो प्लीज इस Video के अंत तक बने रहिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, Video को लाइक कर लीजिए। तो चलिए Video को शुरू करते हो। अब एक मार्च को खाते में आएगी लाडली बहना की किश्त। सीएम बनने के बाद पहली बार बालाघाट आए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डा मोहन यादव। बोले, सीएम बोले, अगले माह त्योहारों के कारण एक मार्च को ही लाडली बहनों के खाते में बारह सौ पचास रुपये डाले जाएंगे। मुख्यमंत्री डा मोहन यादव ने अपने प्रथम आगमन पर जनता को सात सौ इकसठ दशमलव पाँच चार करोड़ की लागत के विभिन्न विकास कार्यों का शिलान्यास एवं लोकार्पण किया। ये सौगात नए स्कूलों, सड़कों और स्वास्थ्य केंद्रों में सुविधा बढ़ाने के लिए दी गई। बालाघाट में जल्दी ही आयुर्वेद कॉलेज खुलेगा। सीएम बोले, जिन्होंने अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण ठुकराया वो अभागे हैं। इससे पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दीप प्रज्वलन का कार्यक्रम की शुरुआत की। कार्यक्रम की शुरुआत में कन्या पूजन भी किया। कार्यक्रम में कांग्रेस विधायक अनुभा मुंजारे और विक्की पटेल भी कार्यक्रम में मौजूद रहे। मुख्यमंत्री ने मंच से जमकर कांग्रेस पर कटाक्ष किया। प्रदेश के मुखिया डा मोहन यादव के बालाघाट प्रथम आगमन पर उनका भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में जमकर स्वागत किया गया। इस दौरान उन्होंने बीजेपी के कार्यकर्ताओं व पदाधिकारियों को संबोधित करते जमकर कांग्रेस पर कटाक्ष किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि देश के साथ ही कांग्रेस के बड़े नेता भाजपा के साथ सुर मिला रहे हैं कि अब की बार चार सौ पार, फिर भाजपा की सरकार। इससे ये साबित होता है कि पक्ष, विपक्ष, प्रकृति व परमात्मा की मर्जी है। विरोध भी आपके सुर में सुर मिला रहे तो उनके मुंह में घी शक्कर। हमको बस मजबूत कार्यकर्ता के रूप में अपनी महत्ती भूमिका निभानी है। बाकी तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व भाजपा की सरकार बनने जा रही है। सब बेईमान चिल्ला रहे गा रहे मोदी जी का खाना, लेकिन सब जाएंगे अंदर। मुख्यमंत्री ने कार्यकर्ताओं व पदाधिकारियों के बीच कहा कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सशक्त सरकार चलाने का ही नतीजा है कि उन्होंने बेईमानों के घर के अंदर घुसकर उनकी बोलती बंद की है और जितने भी चिल्ला रहे हैं ये सब जमानत पर कोई भी फालतू नहीं है, सब लाइन में है, क्योंकि इनको बताया है कि आज नहीं तो कल मेरा तेरा सबका नंबर आएगा, कोई बाहर नहीं रहने वाला, सब अंदर जाने वाले हैं। इसलिए ये मोदी जी गाना गा रहे हैं, इसलिए कि देश में अब सुचिता का शासन है। तीसरी बार देश को विश्व में नंबर वन बनाने के उद्देश्य से काम किया जाएगा। कार्यकर्ता के रूप में आप सभी के बीच पहुंचे और इस बार हमारी जिम्मेदारी प्रमुख होगी, क्योंकि सबसे पीछे की पंक्ति का कार्यकर्ता कब प्रथम कुर्सी में आकर बैठ जाएगा। इसका परिणाम भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में मुमकिन है और किसी पार्टी में नहीं है, जिसके सबसे बड़े उदाहरण वे खुद हैं कि सबसे पीछे की पंक्ति में रहने के बाद भी वे प्रदेश के मुखिया बन चुके हैं। संबोधन के दौरान मुख्यमंत्री ने पूर्व आयुष मंत्री व वर्तमान भाजपा जिलाध्यक्ष रामकिशोर कावरे से कहा कि आपने आयुर्वेद महाविद्यालय के लिए बहुत प्रयास किया है, लेकिन पूरा नहीं हुआ, जो कि अब पूरा हो जाएगा। भाजपा कार्यालय से निकला रोड, सीएम ने किया अभिवादन। भाजपा कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम के बाद भाजपा कार्यालय परिसर से ही रोड शो निकाला गया, जो कि जय स्तंभ चौक, पुलिस लाइन, रानी दुर्गावती तिराहा समेत चार करोड़ की तीन सड़कें, लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अंतर्गत चौदह दशमलव छह तीन करोड़ रुपए के नवीन उप स्वास्थ्य केंद्र जनता के लिए लोकार्पित करेंगे। इसके अलावा वह सात सौ पंद्रह दशमलव सात करोड़ रुपए के उनतीस विभिन्न विकास कार्यों का शिलान्यास भी करेंगे। शिलान्यास होने वाले कार्यों में तीन ऐसी इकाइयां हैं जिनका निर्माण कार्य पूर्ण होने के बाद जिले में रोजगार सृजित होंगे। इन इकाइयों से करीब 500 रोजगार प्रत्यक्ष रूप से सृजित होने का अनुमान है। दोस्तों, Video अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, Video को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Video में।